ओम प्रातस्मरामि शरदिन्दु करोज्ज्वलाभां सद्रत्नवर्मकरकुण्डलहारभूषां दिव्यायुधोर्जित सुनील सहस्रहस्तां रक्तोत्पलाभ चरणां भवतीं परेशां। प्रिय दर्शकों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं दैनिक राशिफल का कार्यक्रम। मैं आचार्य पंकज शास्त्री और दैनिक राशिफल के कार्यक्रम में आज हम चर्चा करेंगे सात अक्टूबर दो हज़ार चौबीस की। कैसा रहेगा आपका आज का दिन? मेष राशि से मीन राशि पर्यंत बारह राशियों की चर्चा इस राशिफल के कार्यक्रम के अंतर्गत हम करेंगे। आज आपके राशि के अनुसार आपका लकी कलर, आपके लिए शुभ रंग कौन सा रहेगा, अपनी उन्नति और तरक्की के लिए आज के दिन आपको कौन सा दिव्य प्रयोग करना चाहिए, जो उपाय आपको पूरे दिन भर पॉजिटिव एनर्जी देने का कार्य करेगा। आज आपको कौन सी दिशा में यात्रा करने से बचना होगा, यात्रा के लिए सही दिशा कौन सी रहेगी, आज के सभी शुभ अशुभ मुहूर्तों की स्थिति क्या होगी, इन सभी बातों की चर्चा इस राशिफल के कार्यक्रम के अंतर्गत करेंगे। लेकिन प्रिय दर्शकों, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे हम सबसे पहले आज के शुभ पंचांग के साथ। सात अक्टूबर दो हज़ार चौबीस दिन रहेगा सोमवार। शुक्ल पक्ष चतुर्थी तिथि के साथ भुवन भास्कर सूर्यदेव उदय होंगे। नौ बजकर के अड़तालीस मिनट प्रातःकाल तक रहेगी। इसके बाद पंचमी तिथि होगी। आज अनुराधा नक्षत्र पूरे दिन भर व्याप्त रहेगा, जबकि प्रीति योग छह बजकर के चालीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद आयुष्मान योग होगा और आज बालव करण रहेगा। आज के सभी शुभ अशुभ मुहूर्तों की स्थिति को देखें तो प्रिय दर्शकों, आज राहु काल का अशुभ समय सात बजकर के छियालीस मिनट प्रातः काल से प्रारंभ होगा, जो कि सुबह नौ बजकर के तेरह मिनट तक रहेगा। गुलिक काल का समय आज दोपहर एक बजकर के छत्तीस मिनट पर प्रारंभ होगा, जो कि तीन बजकर के तीन मिनट दोपहर तक रहेगा। अभिजित मुहूर्त आज ग्यारह बजकर के पैंतालीस मिनट मध्याह्न काल से प्रारंभ होगा, जो कि बारह बजकर के बत्तीस मिनट मध्याह्न काल तक का रहेगा। आपकी जानकारी हेतु बता दें प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल का जो समय होता है अशुभ समय होता है। राहु काल में आपको किसी भी शुभ व मांगलिक कार्य की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, जबकि अभिजित मुहूर्त और गुलिक काल का समय शुभ समय होता है। गुलिक काल में आप अपने दैनिक दिनचर्या के कार्य कर सकते हैं, नौकरी, यात्रा, व्यवसायों से संबंधित कार्यों को कर सकते हैं। अभिजित मुहूर्त के दौरान धर्म कर्म, पूजा पाठ, दान पुण्य के कार्य सर्वश्रेष्ठ माने गए।
आज के दिशाशूल की चर्चा करें तो प्रिय दर्शकों, आज सोमवार का दिन है और आज का जो दिशाशूल रहेगा वो पूर्व दिशा का रहेगा, यानी आज के दिन आपको पूर्व दिशा की ओर यात्रा करने से बचना होगा। लेकिन आवश्यक स्थिति में, किसी विषम परिस्थिति में यदि पूर्व दिशा की ओर यात्रा करनी ही पड़े तो ऐसी स्थिति में यात्रा पर निकलते समय सबसे पहले तो अपने आप को दर्पण में देखिए, शीशे में अपना चेहरा देखें। उसके बाद सबसे पहले कुछ कदम वायव्य कोण की ओर चलिएगा। उसके बाद आप पूर्व दिशा की ओर यात्रा करते हैं, यात्रा आपकी सुखद होगी, मंगलमय होगी। प्रिय दर्शकों, आज यात्रा की सही दिशा वायव्य कोण ही रहेगी। वायव्य कोण यानी नॉर्थ वेस्ट। ये आज का पंचांग, आज के सभी शुभ अशुभ मुहूर्त। प्रिय दर्शकों, आज मां भगवती स्कंद माता का पूजन किया जाएगा, इस पर आगे विस्तृत चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व जान लेते हैं आज का राशिफल का कार्यक्रम और शुरुआत करेंगे हम भचक्र की पहली राशि मेष राशि से। मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए थोड़ा चुनौतीपूर्ण रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर के आज आपको थोड़ा सतर्क सावधान रहना होगा। हेल्थ इशू देखने को मिल सकते हैं, हेल्थ से रिलेटेड दिक्कतें आपको परेशान कर सकती हैं। पेट से संबंधित विकार, गैस एसिडिटी का प्रॉब्लम आपको परेशान कर सकता है। आज के दिन वाहन इत्यादि चलाते हैं तो सतर्क सावधान रहिएगा। छोटी मोटी दुर्घटना के शिकार आप हो सकते हैं, चोट आदि का भय आपके लिए बनता हुआ नजर आ रहा है। आज के दिन पारिवारिक सहयोग आपके साथ रहेगा। पैतृक संपत्ति से आपको अच्छा लाभ होगा। आज अपनी वाणी के द्वारा आप किसी विशेष व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। लकी कलर रहेगा आपका आज क्रीमी। उपाय के तौर पर आज के दिन मेष राशि के जातकों को ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए शिवलिंग पर दूध चढ़ाना चाहिए आपको, निश्चित ही आपका कल्याण होगा। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों को दिन मिला जुला देखने को मिलेगा। व्यापार में अच्छी तरक्की होगी। आज व्यापार को लेकर के कुछ नई रणनीति आप बना सकते हैं, नया व्यवसाय प्रारंभ कर सकते हैं। तो व्यवसाय की स्थिति आज उत्तम रहेगी, लेकिन आज वैवाहिक सुख से वंचित रहेंगे। जीवन साथी के साथ छोटी मोटी बातों को लेकर के खटपट की स्थिति देखने को मिल सकती है, जिसके कारण आपको मानसिक तनाव व डिप्रेशन हो सकता है। आज के दिन आपको व्यर्थ में किसी से भी उलझने से जरूर बचना होगा। अपने काम से काम रखिए। नौकरी का क्षेत्र थोड़ा आज संघर्ष लेकर के आ रहा है। आर्थिक स्थिति के मामले में आज स्थिति सामान्य रहेगी। लकी कलर रहेगा आपका आज पिंक। उपाय के तौर पर वृषभ राशि के जातकों को ओम सूर्याय नमः मंत्र का जप करते हुए सूर्यदेव को अर्घ्य देना चाहिए। भगवान सूर्यदेव की आराधना करें, निश्चित ही आपका कल्याण होगा।
mithun rashi, mithun rashi के जातकों को आज सतर्क सावधान रहना होगा। आज के दिन बढ़ते हुए खर्च आपको तनाव दे सकते हैं। खर्चों में बढ़ोतरी होगी, इनकम में कटौती होगी। आज के दिन यात्राओं की स्थिति आपको परेशान कर सकती है। आज अनावश्यक यात्राएं हो सकती हैं, व्यर्थ का भागदौड़ अधिक हो सकता है। कामकाज और नौकरी के क्षेत्र को लेकर के भी आज तनाव देखने को मिल सकता है। आज आपका ध्यान काम की ओर कम रहेगा, आलस आपके ऊपर हावी हो सकता है। कैसी भी स्थिति हो, आज के दिन आपको ये प्रयास जरूर करना चाहिए। आज कर्ज और लोन से आपको बचना होगा। लकी कलर रहेगा आपका आज पर्पल। उपाय के तौर पर आज मिथुन राशि के जातकों को आज हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, निश्चित ही आपका कल्याण होगा। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों को आज अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। आज के दिन स्टूडेंट के लिए बहुत उत्तम स्थिति है। शिक्षा से संबंधित लाभ होंगे। जो जातक शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनको भी आज अच्छा दिन देखने को मिलेगा। आज आर्थिक स्थिति के मामले में आप भाग्यशाली रहेंगे। नौकरी की स्थिति उत्तम रहेगी, व्यवसाय की स्थिति सामान्य रहेगी। आज राजनीतिक लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं। प्रेम संबंधों की स्थितियों में सुधार होगा। कर्क राशि के जातक हो, आज के दिन आपको किसी थर्ड पर्सन के कारण परेशानी हो सकती है, तो ऐसी स्थिति में अपने विवेक से कार्य करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। लकी कलर रहेगा आपका आज व्हाइट। उपाय के तौर पर आज कर्क राशि के जातकों को मां भगवती को सफेद पुष्प व पीले पुष्पों का हार अर्पण करना चाहिए। मां भगवती की आराधना करें, महालक्ष्मी नमः मंत्र का जप करें, निश्चित ही आपका कल्याण होगा। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों को आज सतर्क सावधान रहना होगा। आज के दिन नौकरी का क्षेत्र दिक्कत पैदा कर सकता है। विशेषकर गवर्नमेंट सेक्टर से जुड़े हुए लोगों को आज बहुत सतर्क सावधान रहना होगा। प्राइवेट सेक्टर आज मध्यम रहेगा। बिजनेस को लेकर के भी आज किसी विवाद में आप फंस सकते हैं। सिंह राशि के जातक को भूमि भवन प्रॉपर्टी से संबंधित दिक्कतें आपको देखने को मिल सकती हैं। माता पिता के स्वास्थ्य का आज के दिन आपको ध्यान रखना होगा। व्यर्थ की भागदौड़ आज के दिन अधिक होने वाली है। खूब संघर्ष करेंगे, खूब पसीना बहाएंगे, लेकिन लाभ की स्थिति कम होगी। लकी कलर रहेगा आपका ऑरेंज। उपाय के तौर पर आज सिंह राशि के जातकों को ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जप करते हुए भगवान नारायण का पूजन करना चाहिए। भगवान विष्णु का पूजन करें तो निश्चित ही आपका कल्याण होगा। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों को आज अच्छा दिन देखने को मिलेगा। पराक्रम में वृद्धि होगी। आज के दिन कामकाज को लेकर के आप सजग रहेंगे, स्फूर्ति रहेगी आपके अंदर। अपने कार्यों को झटपट निपटाने का प्रयास करेंगे। ओवर कॉन्फिडेंस से आज जरूर बचना होगा। आज स्थान परिवर्तन के योग आपके लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं। स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं जो जातक, उनके लिए अच्छी स्थिति है। भाग्य का सहयोग आपके साथ रहेगा। कन्या राशि के जातक हो, आज आपके लिए लकी कलर रहेगा बैंगनी। उपाय के तौर पर आज के दिन आपको किसी भी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लीजिएगा, तन मन धन से वहां पर सेवा करें, जिसमें भी आप सामर्थ्यवान हैं, निश्चित ही आपको लाभ होगा। तुला राशि, तुला राशि के जातक को आज के दिन पारिवारिक सहयोग आपके साथ रहेगा। इसके साथ ही आज भाई बहनों के सहयोग से भी आपके कार्य बनेंगे। व्यवसाय की स्थिति अच्छी है, नौकरी की स्थिति भी अच्छी है, लेकिन स्वास्थ्य का आज के दिन जरूर ध्यान रखिएगा। स्वास्थ्य को लेकर के दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। लकी कलर रहेगा तुला राशि के जातकों का आज मजेंटा। उपाय के तौर पर आज तुला राशि के जातकों को गौ माता की सेवा करनी चाहिए। गौ माता को हरा चारा जरूर डालिएगा, निश्चित ही आपका कल्याण होगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों को आज मिला जुला दिन देखने को मिलेगा। नौकरी का क्षेत्र और व्यवसाय का क्षेत्र आज अच्छी स्थिति में रहेगा। नौकरी व्यवसाय में आज आगे बढ़ पाएंगे, लेकिन ओवर थिंकिंग के कारण, अधिक सोच विचार के कारण आज आप अपने आप को किसी तनाव में डाल सकते हैं। व्यर्थ का नेगेटिव विचारों से आज के दिन आपको बचना होगा। आज माता पिता का सहयोग कम रहेगा। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान आपको जरूर देना होगा। वृश्चिक राशि के जातक को व्यवसाय में किसी भी प्रकार का टाल मटोल करने से बचिएगा। यदि आप बार बार अपने काम को टालते हैं, ये आदत है आपकी, तो इससे जरूर बचिएगा। और व्यर्थ में किसी से भी उलझने से आज के दिन आपको बचना होगा। लकी कलर रहेगा वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बरगंडी। उपाय के तौर पर आज वृश्चिक राशि के जातकों को ओम दुर्गायै नमः मंत्र का जप करते हुए कुछ समय ध्यान मेडिटेशन जरूर करिए, निश्चित ही आपको लाभ होगा। धनुराशि, धनुराशि के जातकों को आज सतर्क सावधान रहना होगा। बिना सोच विचारे आज के दिन इन्वेस्ट आपको नुकसान पहुंचा सकता है। व्यर्थ का इन्वेस्ट करने से बचिएगा। शॉर्टकट तरीकों से अपनी इनकम को जनरेट करते हो तो आज विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। अचानक से हानि हो सकती है। स्वास्थ्य से संबंधित बाधाएं देखने को मिल सकती हैं। आज आधा सीसी का दर्द, नेत्रों से संबंधित समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। आज के दिन धनु राशि के जातकों को अग्रेसिव होने से जरूर बचना चाहिए। छोटी छोटी बातों को लेकर के गुस्सा करने से बचिएगा। लकी कलर रहेगा आपका आज लाइट ब्लू। उपाय के तौर पर आज धनु राशि के जातकों को किसी भी पेशेंट के आप मेडिसिन से संबंधित सहायता कर दें, मदद कर दें तो निश्चित ही आपको लाभ होगा। और यदि आप सामर्थ्यवान नहीं हैं तो किसी भी पेशेंट की सेवा करना आपको आज विशेष लाभ देने का कार्य करेगा। मकर राशि, मकर राशि के जातकों को आज अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। आज के दिन अचानक से होने वाला धन लाभ आपके दिन को बेहतर बनाने का कार्य करेगा। मकर राशि के आप जातक हो, आज राजनीतिक लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। आज के दिन कोई बड़ा पद भी आपको प्राप्त हो सकता है। प्रेम संबंधों की स्थितियों में सुधार होगा। स्टूडेंट को आज विशेष रूप से सतर्क सावधान रहना होगा। पढ़ाई को लेकर के आज आप डिस्टर्ब रह सकते हैं, तो आज आपको फोकस करना होगा।
व्यर्थ की बातों में, व्यर्थ में समय गंवाने से आज के दिन आपको बचना होगा। स्टूडेंट को विशेष रूप। लकी कलर रहेगा आपका आज क्रीमी। उपाय के तौर पर आज मकर राशि के जातकों को किसी भी धार्मिक स्थान पर अन्न का दान करना चाहिए। अन्न का दान करें तो निश्चित ही आपका कल्याण होगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों को आज अच्छा दिन देखने को मिलेगा। नौकरी के क्षेत्र में जबरदस्त लाभ होगा। व्यवसाय की स्थिति सामान्य रहेगी। आज कोई मान सम्मान व कोई पदक आपको प्राप्त हो सकता है। जो जातक कर्मनिष्ठ होकर के ईमानदारी से अपना कार्य करते हैं, आज उनके कार्य क्षेत्र में सराहना की जाएगी। धन की स्थिति अच्छी रहेगी। आज आर्थिक मामलों में भी आपको लाभ होगा। भूमि भवन प्रॉपर्टी से संबंधित कोई लाभ आपको देखने को मिल सकता है। लकी कलर रहेगा आपका आज ओलिव ग्रीन। उपाय के तौर पर आज कुंभ राशि के जातकों को ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए शिवलिंग पर जल में थोड़े से काले तिल मिलाकर के चढ़ा दीजिए, निश्चित ही आपका कल्याण होगा। और अब चर्चा भचक्र की अंतिम राशि मीन राशि की। मीन राशि के जातकों को आज अच्छा दिन देखने को मिलेगा। आज के दिन भाग्य के सहयोग से आपके सभी कार्य बनते जाएंगे। रुके हुए कार्य जितने भी थे वो सभी कार्य बनेंगे। आर्थिक मामलों में आज दिन आपके पक्ष में होगा। धन प्राप्ति के योग आज के दिन आपके लिए बनते हुए नजर आ रहे हैं। आज कॉन्फिडेंस लेवल आपका गजब रहेगा। कार्य क्षेत्र में आज आपकी कार्यशैली की विशेष रूप से सराहना हो सकती है। आज के दिन धर्म कर्म के किसी कार्य में आप जुड़ सकते हैं या किसी धार्मिक कार्य का आयोजन करवा सकते हैं। लकी कलर रहेगा आपका आज लेमन। उपाय के तौर पर आज मीन राशि के जातकों जातकों को अपने माथे पर थोड़ा सा हल्दी का तिलक करना चाहिए और किसी भी धार्मिक स्थान पर आप चावल अथवा दूध का दान करें तो निश्चित ही आपका कल्याण होगा। प्रिय दर्शकों, ये आज का दैनिक राशिफल और अब चर्चा आज के विशेष कार्यक्रम। प्रिय दर्शकों, आज आश्विन मास की पंचमी तिथि रहेगी। चतुर्थी तिथि प्रातःकाल नौ बजकर के अड़तालीस मिनट पर ही समाप्त हो जाएगी। उसके बाद पंचमी तिथि होगी, यानी आज पांचवा नवरात्रा रहेगा। पांचवा नवरात्रा मां स्कंद माता को समर्पित है। कुमार कार्तिकेय को स्कंद के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए उनकी माता यानी मां भगवती पार्वती को समर्पित है। आज भगवान शिव और मां पार्वती का पूजन करना विशेष कल्याणकारी होता है। आज के दिन मां भगवती की साधना करने से मनवांछित फल प्राप्त होते हैं। लेकिन इसके साथ ही यदि आपकी विद्या से संबंधित समस्या है या संतान को लेकर के कोई समस्या में है तो मां स्कंद माता का पूजन करने से आपकी सभी समस्याओं का निदान मां भगवती करते हैं। इसलिए आज मां स्कंद माता का पूजन करना न भूलिएगा। तो कैसे आपको ये जानकारी लगी हमें अवश्य बताएं। जानकारी अच्छी लगे शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
ज्योतिष से संबंधित तमाम जानकारियों के लिए आप संपर्क कर सकते हैं double eight two six eight one double zero two zero पर। आज के लिए इतना ही, हमें दे इजाजत, तब तक के लिए नमस्कार।